दोस्तों सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकॉन, जिससे कि आप मेरे बहुमूल्य जानकारियों के साथ अपडेट रहें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहित श्रीवास्तव, मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक हथेली और जन्म कुंडली का विश्लेषण करेंगे और साथ ही साथ इनके कुछ सवालों का भी जवाब देंगे, जैसे कि अपने कार्य क्षेत्र के बारे में जानना चाहते हैं। इसके अलावा ये पुलिस की नौकरी में आना चाहते हैं। इसके लिए इन्होंने कई बार एग्जाम्स भी दिया, पर इन्हें रिजल्ट नहीं मिला। अभी इनका एग्रीकल्चर का काम है और मेडिसिन की शॉप है और ये जानना चाहते हैं कि क्या मेरा जॉब पुलिस में लगेगा और हाँ तो कब तक। इसके अलावा यदि पुलिस में जॉब नहीं तो फिर क्या बेहतर रहेगा कार्य क्षेत्र के लिए। तो दोस्तों, इनके इन सभी बातों का विश्लेषण करते हैं और जानते हैं कि क्या बेहतर है इनके लिए। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। जैसा कि आप इस हथेली को देख सकते हैं, ये एक कठोर हथेली है। जनरली ऐसे पाम में हम लाइंस बहुत अपीयर होते हुए नहीं देखते हैं। जैसे कि इनका फेट लाइन बहुत ऊपर से निकल रहा है और फेट लाइन भी काफ़ी जिगजैग है। दोस्तों, ऐसे जातकों का कार्य क्षेत्र बहुत जल्दी बदलता है या ऐसे लोग बहुत जल्दी अपना कार्यक्षेत्र बदलना चाहते हैं। बात करते हैं कुछ और लाइंस की, तो दो रेखाएं जीवन रेखा से निकलते हुए ऊपर की तरफ आ रही है, जो इस बात का इशारा कर रहा है कि फैमिली से जुड़कर या घर के किसी काम से इनके भाग्य को सपोर्ट मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों, दो बुध की रेखाएं कुछ इस प्रकार दिखाई दे रही हैं, जो कि हथेली के ज़्यादा कठोर होने की वजह से लाइन बहुत हल्की है। इसके अलावा राहु की रेखाएं भी इनके जीवन और किस्मत रेखा को काट कर भाग्य की रेखा को दो बार घुमा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन दो लाइंस की वजह से भाग्य की रेखा जिगजैग लाइन की तरह दिख रहा है। तो इसी वजह से दोस्तों, यदि हम इनकी हथेली पर नज़र डालते हैं तो इनकी हथेली पर सारी रेखाएं इनके जीवन में करियर के लिए कुछ खास नहीं बता रही है और इनका पाम कठोर होने की वजह से भी लाइंस हाथों में दिखाई नहीं दे रहा। अब दोस्तों, इनकी कुंडली पर यदि हम ध्यान दें तो बहुत से ग्रह बहुत ही अच्छे बैठे हुए हैं। तो दोस्तों, अब हम आपको इनकी कुंडली के बारे में समझाएंगे और इनके लिए जीवन में सही क्या है, कौन से ग्रह के सपोर्ट से ये आगे बढ़ सकते हैं, इस बात को समझाएंगे।
दोस्तों, बात करेंगे इस कुंडली में लग्नेश और कर्मेश की। तो लग्नेश मंगल है और मंगल जा बैठा है छठे भाव में, जो कि रोग ऋण शत्रु मुकदमे का घर होता है। दोस्तों, मंगल इस घर का कारक ग्रह होता है और मंगल इस छठे भाव में शत्रुओं से जीत दिलाता है, रोगों से बचाता है और जातक के अंदर पराक्रम जैसा स्वभाव भी देता है। तो दोस्तों, इस जातक के लग्नेश मंगल छठे भाव में होने की वजह से ये पुलिस में आना चाहते हैं। और बात करते हैं लग्न के नक्षत्र की, तो लग्न अनुराधा नक्षत्र पर है, जो कि शनि का नक्षत्र है और शनि इस कुंडली में पराक्रम भाव का मालिक है। तो दोस्तों, यहाँ से भी इस जातक के अंदर पराक्रम जैसे क्षेत्रों में काम करने की रुचि नजर आ रही है। अब बात करते हैं कर्म भाव के मालिक की, तो वो सूर्य है और सूर्य जाकर बैठा है आठवें घर में पुनर्वसु नक्षत्र पर, जो कि गुरु का नक्षत्र है। दोस्तों, सूर्य का गुरु के नक्षत्र पर होने की वजह से अब ये सूर्य गुरु का भी फल दे रहा है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं पंचमेश और धनेश गुरु की। तो गुरु भी आठवें घर में ही बैठा है सूर्य के साथ। दोस्तों, ये गुरु अपने खुद के नक्षत्र पुनर्वसु नक्षत्र पर बैठा है, अर्थात ये गुरु अपने जैसा फल दे रहा है। अब दोस्तों ध्यान से समझिएगा, सूर्य अपने से ग्यारहवें घर में बैठा है। दोस्तों, लग्न से ग्यारहवें भाव को हम लाभ का घर कहते हैं। उसी प्रकार से कोई ग्रह अपने से ग्यारहवें बैठता है तो उसे लाभ के लिए अच्छा माना जाता है। गुरु अपने से चौथे यानी कि ज्ञान भाव से सुख भाव और अपने से सातवें घर में बैठा है, जो कि डेली इनकम और व्यापार के लिए होता है। शनि भी अपने से ग्यारहवें बैठा है, जो कि लाभ भाव हुआ। बुध अपने से दूसरे और ग्यारहवें भाव में बैठा है, जो कि धन भाव और लाभ भाव हुआ। चंद्रमा अपने घर से नौवें घर में बैठा है, जो कि भाग्य भाव हुआ। दोस्तों, यहाँ पर सभी ग्रहों का जो केंद्र आ रहा है वो गुरु है, जो कि इस कुंडली में दूसरे और पांचवें घर का मालिक है। दूसरा घर परिवार और धन का होता है और वहीं पांचवा घर बुद्धि का घर होता है। तो इसी प्रकार से दोस्तों, गुरु को इस कुंडली में दो महत्वपूर्ण घर मिलते हैं और गुरु को सभी ग्रहों का केंद्र हम इस वजह से कह रहे हैं क्योंकि शनि गुरु की राशि में वक्री है, जो कि ज्ञान की राशि है। गुरु अपने नक्षत्र पर आठवें घर में बैठा है। सूर्य कर्मेश होकर आठवें घर में है, जो कि गुरु के नक्षत्र पर बैठा है।
चंद्रमा भी अपने से नौवें घर में गुरु की राशि में ही है। तो दोस्तों, इस जातक को अष्टम घर के कार्य क्षेत्र से जुड़ना चाहिए। दोस्तों, अष्टम घर रिसर्च का घर होता है, गुप्त विद्याओं का घर होता है। दोस्तों, ऐसे जातक कुछ ऐसा क्षेत्र तलाश करते हैं जो कि बिल्कुल नया हो या फिर खुद के द्वारा खोजी गई कोई विद्या हो। अब जैसे दोस्तों, सबसे पहला कार्य क्षेत्र इनका एग्रीकल्चर का दिख रहा है, क्योंकि शनि भूमि, भवन, गाड़ी और सुख भाव के साथ साथ मार्केटिंग और ट्रैवल का भी कारक है। तो दोस्तों, भूमि से और मार्केटिंग घर का जो मालिक है वो दूसरे घर में जाकर बैठा है, वो भी वक्री, और दूसरे घर का मालिक जो कि गुरु है, गुरु अष्टम भाव में बैठा है, जो कि रिसर्च हाउस कहलाता है। तो दोस्तों, आजकल के समय में एग्रीकल्चर में जल्दी और बेहतर आय कैसे कमाया जाए, इस चीज़ में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों, यहाँ बैठा आठवें घर का गुरु ज़्यादा से ज़्यादा आय और नए तकनीक के साथ कैसे कमाया जाए, किस चीज़ की खेती से ज़्यादा आय होगी, इस प्रकार के अधिक से अधिक ज्ञान इस जातक को अष्टम घर में बैठे गुरु से हासिल हो जाएगा। इसके अलावा ये प्रॉपर्टी से जुड़ा कार्य भी कर सकते हैं। सूर्य भी वही अष्टम घर में अपने से ग्यारहवें बैठा है और इस बात का इशारा कर रहा है कि इस जातक का कर्म ज़्यादा रिसर्च से धन कमाना है। अब बात करेंगे दूसरे कार्य क्षेत्र की, तो ये टीचिंग का काम कर सकते हैं, क्योंकि गुरु बौद्धिक राशि मिथुन राशि में बैठा है। वाणी घर का मालिक गुरु अपने ही वाणी घर को वापस अष्टम घर से देख रहा है। चंद्र कुंडली से गुरु सूर्य चौथे घर में आएंगे, जहां से कर्म भाव को सीधा देखेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ ये जातक टीचिंग फील्ड से जुड़ सकता है। अब बात करेंगे तीसरे कार्य क्षेत्र की। तो दोस्तों, राहु के तीसरे घर के बदौलत इस जातक के परिवार में एक आय का स्रोत मेडिसिन की शॉप से आता है, क्योंकि राहु सातवें घर से ग्यारहवें भाव पर दृष्टि देकर बिजनेस और लाभ भाव को एक्टिवेट कर रहा है। बुध पर भी राहु की पूर्ण दृष्टि है, जो कि फार्मा लाइन को रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा दोस्तों, ये जातक एफएमसीजी क्षेत्र से जुड़कर कार्य कर सकता है, क्योंकि इस जातक के सातवें घर में शुक्र बैठा है। इसके अलावा दोस्तों, ये जातक खाने पीने की चीज़ों का भी बिजनेस कर सकता है, क्योंकि शुक्र और चंद्रमा दोनों अच्छे राशि और घरों में बैठे हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों, इस जातक का मंगल छठे घर में होने की वजह से और लग्न और मंगल का संबंध पराक्रम से होने की वजह से ये जातक पुलिस के क्षेत्र में भी जा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इनके दशा की, तो अभी इनकी बुध की दशा चल रही है।
और 2 जुलाई 2020 से इनकी मंगल की अंतर्दशा चलने वाली है, जो कि खत्म होगा 29 जून 2021 को। तो दोस्तों, वैसे तो बुध इस कुंडली में अच्छा नहीं करता है, लेकिन मंगल की दशा में यदि ये पुलिस के क्षेत्र में प्रयास करें तो इस बीच सफलता जरूर मिलेगी। इसके पश्चात इस जातक की राहु, गुरु और शनि की अंतर्दशा होगी, जो कि इस जातक के लिए अच्छा होगा। राहु की अंतर्दशा में ये जातक मार्केटिंग से या फिर किसी भी तरह के प्रमोशन इनको लाभ देगा। वहीं गुरु और शनि इस जातक को नई तकनीक और रिसर्च से कहीं ना कहीं लाभ पहुंचाएगा। दोस्तों, कभी-कभी हथेली के ज़्यादा कठोर होने की वजह से लाइंस कम दिखती हैं। वहीं जब किसी जातक का सॉफ्ट हैंड होता है तो उस जातक के हाथों में बहुत सारी लाइंस नजर आती हैं। तो दोस्तों, ऐसे हथेलियों का विश्लेषण करने से बढ़िया होता है कि हम ऐसे जातकों का कुंडली देखकर विश्लेषण कर लें, जिससे कि सारी चीज़ें बहुत हद तक साफ हो जाए। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको हमारा ये हथेली और कुंडली का विश्लेषण जरूर समझ में आया होगा। दोस्तों, यदि आप अपने कुंडली और हथेली का विश्लेषण हमसे कराना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और आप हमसे इंस्टाग्राम से भी जुड़कर इस आईडी पर मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।